Hello students, welcome back to all of you. Second sem student काफ़ी दिनों से वेट कर रहे हैं कि कब हमारी टर्न आएगी और कब हमें इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के बारे में पता चलेगा, तो आज हम वही वीडियो लेकर आए हैं। आपके जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होने वाले हैं एग्जाम के लिए वो हम डिस्कस करेंगे और कौन से ऐसे चैप्टर जिनको आप बिल्कुल आंख बंद करके नेग्लेक्ट कर सकते हो, स्किप कर सकते हो। इंपॉर्टेंट चैप्टर बताने से पहले अगर आप कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं या फिर आईजी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं तो मैं आपको बिना किसी अभी डिस्कशन के किए मैं पहले ही आपको बता देती हूँ कि अगर किसी भी यूनिट में थ्री चैप्टर्स हैं तो आप एक चैप्टर को बिल्कुल नेग्लेक्ट कर सकते हो, स्किप कर सकते हो। लेकिन अगर किसी यूनिट में दो चैप्टर्स हैं तो आप एक चैप्टर करके और एक चैप्टर स्किप नहीं कर सकते हैं। मतलब आपको उस यूनिट में वन एंड हाफ चैप्टर करना ही पड़ेगा। आपका जो पेपर स्ट्रक्चर होता है वो इस टाइप से एक बनाया जाता है कि एक ही चैप्टर से दोनों पार्ट लिए जाएं ये ज़रूरी नहीं है, अंडरस्टैंड। तो अगर किसी यूनिट में टू ही चैप्टर्स हैं तो प्लीज़ कोशिश करो कि वन एंड हाफ चैप्टर आप कंप्लीट करें, उसके बाद हाफ चैप्टर आप छोड़ सकते हैं। ओके, और जो एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं सभी मैंने एप्लीकेशन पर डाले हुए हैं। New Era Maths application download कर सकते हो और वहाँ पर जो कंबाइंड कोर्सेज हैं सभी स्टूडेंट्स के लिए ये क्वेश्चंस अनलॉक हैं। तो आप भी जब जिन्होंने अभी तक ये क्वेश्चंस चेकआउट नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप चेकआउट कीजिए, आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं जो क्वेश्चंस मैंने वहाँ पे अपलोड किए हैं। सो प्लीज़, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन वीडियो के थ्रू बताना इम्पॉसिबल है, कितना बताएंगे वीडियो में, टेन ट्वेंटी, और बार बार नोट करना ये भी मुश्किल हो जाता है, है ना। तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट ये क्वेश्चंस ले सकते हैं। इसके लिए आपको केवल New Era Maths application download करना है और सेकंड सेम के कंबाइंड कोर्स में जाकर आप चेकआउट कीजिए। स्टार्ट करें, चलिए जी। सबसे पहले हमारे पास है ordinary differential equation. Unit wise तो आपको पता चल ही गया होगा, इसमें फर्स्ट टू चैप्टर में हमारी यूनिट कवर होती है। तो जैसे अभी मैंने बात की जो कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है या फिर आईजी यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है, तो प्लीज़ आप क्या करेंगे, वन एंड हाफ चैप्टर करेंगे। अगर आपने फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट किया है, बाकी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट आप एक स्किप कर सकते हो और एक चैप्टर से आपका क्वेश्चन आराम से बन जाएगा। ओके, तो यहाँ से मान लीजिए कि इसमें थ्री एक्सरसाइजेज हैं, ठीक है, तो आप इसका हाफ पोर्शन करें, एक्सरसाइज नहीं, हम पेज नंबर से देख लेते हैं। अगर ये फोर्टी पेजेस का चैप्टर है तो आप ट्वेंटी पेजेस करोगे, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैंने बताया आपको। अगर ट्वेंटी पेजेस का है तो आप टेन पेजेस करेंगे। फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट, सेकंड के टेन पेजेस। नेक्स्ट आता है सेकेंड यूनिट आपकी है third, fourth and fifth. Orthogonal trajectory, linear differential equation with constant coefficient, homogeneous linear equation.
किसी भी यूनिट में थ्री चैप्टर्स हैं तो आपको कौन सा स्किप करना चाहिए? या तो सबसे ऊपर वाला या सबसे नीचे वाला। बीच का चैप्टर कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए। ओके, तो यहाँ से आपके लिए जो इम्पोर्टेंट रहेगा, क्योंकि आगे बीएससी में चल के भी तो ये कॉन्सेप्ट यूज होते हैं ना, तो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा फोर्थ एंड फिफ्थ। फोर्थ तो करना ही है, चाहे थर्ड के साथ कॉम्बिनेशन बनाओ चाहे फिफ्थ के साथ बनाओ। तो थर्ड आप छोड़ दीजिए, इसका इतना ज़्यादा यूज नहीं है जितना फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर का रहेगा। ओके, इसके बाद आता है चैप्टर six unit number third. चैप्टर six complete करता है एक यूनिट को और इसमें है फाइव एक्सरसाइजेज। तो आप यहाँ से फाइव ना करके अगर फोर एक्सरसाइजेज भी कर लेते हो, अगर चार एक्सरसाइज कर लेते हो तो सफिशिएंट है। और अगर जिसको पास होना है, ओनली पास होना चाहता है, तो आप थ्री एक्सरसाइजेज कर लीजिए। ओके, लास्ट यूनिट है हमारी ordinary simultaneous differential equation and total differential equation. यहाँ से भी आप एक चैप्टर स्किप कर सकते हो, एक आप कर सकते हो, लेकिन कोई रिस्क ना रहे इसके लिए अगर इसमें थ्री एक्सरसाइज है तो एक एक्सरसाइज इसकी भी कर लीजिए। सेवेंथ हमने कंप्लीट कर लिया, क्लियर। तो एट्थ पूरा ना छोड़ के अगर थ्री एक्सरसाइजेज है तो एक एक्सरसाइज कर लो। इसमें अगर कॉम्बिनेशन भी बनाएगा तो चैप्टर के स्टार्टिंग के क्वेश्चंस लिए जाते हैं, अंडरस्टैंड। इसके बाद देखते हैं vector calculus, multiple product of vectors, most important chapter, and differentiation of vectors. अब इंपॉर्टेंट तो ये भी है, ठीक है। तो यहाँ से आप एक चैप्टर स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं स्टार्टिंग में जिनको बोल चुकी हूँ बार बार नहीं कहूँगी। अगर दो चैप्टर हैं तो कोशिश करो वन एंड हाफ आप कर पाए, ओके। लेकिन जो एम डी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं वो आप एक ही चैप्टर कर सकते हो भाई, सेकंड चैप्टर यहाँ से स्किप कर सकते हो। Gradient, divergence and curl most important chapter है और सारे ही टॉपिक मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ से आप ग्रेडियंट और डाइवर्जेंस कर लीजिए। ग्रेडियंट डाइवर्जेंस करने के बाद आप कर्ल छोड़ सकते हो। कर्ल की कुछ प्रॉपर्टीज, अ, जो शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकते हैं ये आप बेशक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है कर्विलिनियर कोऑर्डिनेट, इसमें से भी पूरा एक यूनिट कवर होता है, यूनिट नंबर थर्ड। तो इसमें आप पूरा बेसिक करेंगे, कंप्लीट एग्जाम्पल करेंगे, केवल एक्सरसाइजेस स्किप, जो एक्सरसाइज है एक ही है वो आप स्किप करेंगे। तो totally basic part plus example आप इसका फोर्थ चैप्टर का करिएगा, क्योंकि इसका जो बेसिक पार्ट है ना, आप थ्रू आउट बीएससी देखिएगा आपको बहुत यूज होने वाला है। जब आप थर्ड SEM में एंटर करेंगे और थर्ड SEM में आपको पढ़ना है एडवांस कैलकुलस में डिफरेंशियल ज्योमेट्री, उसमें इसका बहुत यूज होता है। और आगे भी फिफ्थ SEM में, सिक्स SEM में, सिक्स SEM में भी इसका यूज़ होता है। तो इसके मतलब ये है कि इसके जो, अ, बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। लास्ट यूनिट है आपकी फिफ्थ और सिक्स चैप्टर से vector integration, Gauss Green and Stokes theorem. अगर आपने वेक्टर इंटीग्रेशन किया है तो इसके साथ आप गॉस थ्योरम कर लो।
ग्रीन थ्योरम, स्टोक्स थ्योरम क्या होती हैं, शॉर्ट क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाएंगे। सिक्स चैप्टर से शॉर्ट क्वेश्चन भी आता है, लॉन्ग भी आता है, समझ गए। और वेक्टर इंटीग्रेशन से शॉर्ट क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी कम होती है। वैसे वेक्टर इंटीग्रेशन भी की भी वेटेज कम नहीं है, इन दोनों में से, अ, एक क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा एक चैप्टर से भी, लेकिन आप गॉस जो थ्योरम है इसके लॉन्ग क्वेश्चन भी करेंगे ताकि थोड़ा सा भी रिस्क हमारा ना रहे कि क्वेश्चन हमारा अधूरा ना रहे। ओके, तो यहाँ से ग्रीन और स्टोक्स थ्योरम गॉस तो हमने कर ही लिया है, अगर शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं तो भी हमारे कवर हो जाएंगे, है ना। तो ग्रीन और स्टोक्स थ्योरम से आप शॉर्ट क्वेश्चन भी ले सकते हैं। ऑलराइट, तो ये आपका है कंप्लीट वेक्टर कैलकुलस। और शॉर्ट क्वेश्चन सबसे ज़्यादा कौन-कौन से चैप्टर से आते हैं? Differentiation of vector, gradient, divergence and curl. इसमें भी, अ, एग्जाम्पल भी आप देखिएगा, जो बहुत ही छोटे-छोटे से होते हैं, डेफिनेशन बेस्ड जो होते हैं वो पूछ लिए जाते हैं। अंडरस्टैंड? बड़ी-बड़ी प्रॉपर्टीज नहीं, बड़े-बड़े एग्जाम्पल नहीं आएंगे, जो बहुत ही जैसे आइडेम्पोटेंट का ये आपके पास है, है ना, तो इस टाइप से शॉर्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। कर्वीलीनियर कोऑर्डिनेट से आ सकता है बट ज़्यादा नहीं आते हैं ना, तो देखो किसी की भी नहीं कह सकते हैं कि बिल्कुल नेगलेक्ट तो किसी को नहीं कर सकते, लेकिन ज़्यादा कौन सा इंपॉर्टेंट रहेगा, सेकंड, थर्ड एंड सिक्स्थ। और मल्टीपल प्रोडक्ट से भी आ जाते हैं भाई, इसमें भी, अ, छोटी-छोटी जो डेफिनेशंस हैं काफ़ी सारी हैं और उस पर बेस्ड छोटे-छोटे क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। तो ये तो आप करेंगे ही करेंगे, इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो इसमें तो शॉर्ट क्वेश्चन इंक्लूड हो ही जाएंगे, राइट। लास्ट है नंबर थ्योरी एंड ट्रिग्नोमेट्री। इसका सिलेबस बहुत लेंथी भी है और आपको करना भी पड़ेगा क्योंकि इसमें ट्वेल्व चैप्टर हैं और हर एक थ्री यूनिट की एक, हर एक थ्री चैप्टर की एक यूनिट बनती है। फाइव सिक्स, फोर फाइव सिक्स, अच्छा थर्ड मैंने यहाँ लिखा हुआ है, this first second third, divisibility, congruencies, Fermat Wilson and Chinese remainder theorem. Divisibility में क्या होता है, बहुत सारी थ्योरम्स होती हैं, बहुत सारे, अ, मतलब, अ, थ्योरेटिकल पोर्शन होता है, न्यूमेरिकल कम होता है, ठीक है। तो अगर आप कॉन्ग्रेंसेस और थर्ड चैप्टर करते हैं, कौन सा, Fermat Wilson and Chinese remainder theorem, तो ये आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। और अगर आपने अभी कर लिया है डिविजिबिलिटी तो अब चेंज नहीं करेंगे। अगर आपने तीनों किए हैं तो एग्जाम के लिए दो चैप्टर अच्छे से प्रिपेयर करो। अब तीनों पर ठीक है, आपने तीनों चैप्टर किए हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एग्जाम टाइम पर हमें उन चैप्टर से फोकस करना है जिससे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होने वाला है। तो यहाँ पर आप सेकंड थर्ड या फर्स्ट या सेकंड कीजिएगा, ओके, फर्स्ट या सेकंड, सेकंड या थर्ड चैप्टर। नेक्स्ट यूनिट आती है फोर, फिफ्थ और six, Euler function and residue system mod M, some functions of number theory, number theory, quadratic residue and quadratic reciprocity law. यहाँ से आप फोर्थ या फिफ्थ, फिफ्थ चैप्टर करेंगे या फिर फिफ्थ और सिक्स्थ करेंगे। अब फोर्थ और फिफ्थ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए, क्योंकि जो हमारे एलर फंक्शन है इनका यूज़ पूरा बीएससी में होगा।
अंडरस्टैंड? तो फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर करो। नेक्स्ट आता है सेवन्थ, एट्थ और ninth, De Moivre's theorem and its application, circular function of a complex variable, hyperbolic function. अब इसमें मैं ये कहूँगी कि आपका बेसिक पार्ट हायर ट्रिग्नोमेट्री में कंप्लीट होता है, मतलब पूरा, अ, हायर ट्रिग्नोमेट्री, जैसे ट्रिग्नोमेट्री इंपॉर्टेंट होता है मैथ्स के लिए, इसी तरीके से ये हायर ट्रिग्नोमेट्री आपके लिए इंपॉर्टेंट है। थ्रू आउट बीएससी आप देखिएगा तो इसके फॉर्मूलाज, इसका बेसिक पार्ट सारा कुछ यूज होता है। अंडरस्टैंड? तो इसमें आप, अ, अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो एग्जाम के बाद अगर आपके पास टाइम रहता है और आपकी अगर इच्छा है तो डेफिनेटली इसको जरूर कंप्लीट कीजिएगा, हायर ट्रिग्नोमेट्री सेवन से लेकर के ट्वेल्थ चैप्टर तक। अंडरस्टैंड? तो यहाँ से आप कर सकते हो। डिमोवियर में भी देखो ऑलमोस्ट, अ, क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है एक ही चैप्टर में, सेवन चैप्टर में, लेकिन कोई रिस्क ना है इसलिए हम सेवेंथ और एट्थ यहाँ पर चूज करेंगे। आप, अ, नाइन्थ चैप्टर को यहाँ से स्किप कर सकते हो। और अगर आपने सेवेंथ स्किप किया है तो आप बहुत ज़्यादा लॉस कर रहे हो अपना। सेवन चैप्टर का थ्रू आउट, अ, जो हायर ट्रिग्नोमेट्री यहाँ पे देख रहे हो आप, थ्रू आउट इसका यूज़ होता है। तो डिमोवियर थ्योरम तो आपको पढ़नी ही पढ़नी पड़ेगी। अंडरस्टैंड? सेवेंथ एट्थ या फिर एट्थ नाइन्थ, जो केवल पास होना चाहता है ओनली सेवन चैप्टर कर लो, इसमें आपका क्वेश्चन ऑलमोस्ट, देखो मैंने कहा ऑलमोस्ट बन जाएगा, 90% चांसेस हैं कि क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा ओनली सेवन चैप्टर से। लेकिन अगर 10% में आ गए तो इसलिए एट चैप्टर करना भी ज़रूरी है। ओके, इसके बाद टेंथ, इलेवेंथ और twelfth, logarithm of complex quantity, inverse circular and inverse hyperbolic function, summation of series. यहाँ से आप टेंथ और इलेवेंथ चूज करो, इनका यूज़ ज़्यादा होता है। वैसे समेशन ऑफ सीरीज़ भी, अ, जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देते हैं उसमें भी इसका यूज़ होता है। अगर आप देखिएगा तो ट्वेल्थ चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है। वही मैं कह रही हूँ आपको कि हायर ट्रिग्नोमेट्री तो आपको पढ़ना ही पढ़ना चाहिए, कंप्लीट करना चाहिए, इसके सारे कॉन्सेप्ट्स आपको आने चाहिए। ओके, तो ट्रिग्नोमेट्री तो वैसे ही मैथमेटिक्स की जान होती है। ओके, तो ये सारा कुछ आपको बेसिक पार्ट कंप्लीट होना चाहिए, करना चाहिए। एग्जाम के लिए मैंने बोल दिया आपको सेवन्थ एट्थ कीजिए, या जो नहीं कर सकता है दोनों तो ओनली सेवन्थ बहुत अच्छे से कर लीजिए, इसके भी पूरे चांसेस हैं कि यहाँ से क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। एंड इसके बाद आपको टेंथ और इलेवेंथ करना है। तो ट्वेल्थ चैप्टर में से यहाँ पर आप चार चैप्टर स्किप कर सकते हो, नंबर थ्योरी एंड ट्रिग्नोमेट्री। तो ये आपके लिए सिलेबस है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता चुकी हूँ। एप्लीकेशन में आप विजिट करो, कंबाइंड कोर्स में सबके लिए अनलॉक है, तो वो क्वेश्चन आप वहाँ से ले सकते हैं। और ये वो क्वेश्चन है जो एग्जाम्स में बार-बार रिपीट होते हैं। यूनिवर्सिटी कोई भी है, नो प्रॉब्लम, आपकी यूनिवर्सिटी कोई भी है, कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी से बिलोंग कर रहे हैं, एमडी यूनिवर्सिटी है, आईजीयू है, सीडीएलयू है, सीबीएलयू है, गुरुग्राम यूनिवर्सिटी, कोई भी यूनिवर्सिटी आपकी है, सभी स्टूडेंट उन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। और आप देखिएगा और मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा आपके एग्जाम्स के बाद कि वो क्वेश्चन आपके लिए कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुए हैं। एंड लास्ट वन, जो भी स्टूडेंट बीएससी का किसी भी सेमेस्टर का मैथ्स, अभी आप सेकेंड सेम स्टूडेंट हैं और अगर आपको इन फ्यूचर रिक्वायरमेंट हो कि हमें मैथमेटिक्स, अ, में जो हेल्प लेनी है, पढ़ना है, तो आप बहुत ही रीजनेबल रेट में New Era Maths application पर कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। विजिट कीजिए कोर्सेज सेक्शन में और आप देखिएगा कंबाइंड कोर्सेज आपको अलग से मिलेंगे, सेपरेट कोर्सेज आप अलग से ले सकते हैं। तो जो भी आपकी इच्छा है, आपको एक बुक करनी है, दो बुक करनी है, कंबाइंड कोर्स, कंबाइंड कोर्स में और सिंगल कोर्सेज में सिर्फ ये डिफरेंस होता है कि कंबाइंड कोर्स में सिलेबस वही रहेगा जो सिंगल कोर्सेज में होता है, लेकिन क्योंकि वो तीनों बुक्स का कंबाइंड है इसलिए उसका जो फ़ी है वो बाकी सिंगल कोर्सेज के कंपेरिजन में हमने कम रखा हुआ है। ऑलरेडी ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट उस पर आपको मिलेगा अगर आप कंबाइंड कोर्स ज्वाइन करते हैं। ओके, तो इस टाइप से आप अपना मैथमेटिक्स बहुत अच्छे तरीके से बहुत ही रीजनेबल रेट में कंप्लीट कर सकते हैं। सो उसके लिए आपको डाउनलोड करना है New Era Maths mobile application के डिस्क्रिप्शन में नंबर्स दिए गए हैं, या फिर आप नोट कर सकते हो eight zero five three six double three four double three. आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, या फिर WhatsApp number is nine four one six nine four one nine eight two. आप इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जम के पढ़ाई करो और अपने एग्जाम्स को बहुत अच्छे से क्रैक कीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने मार्क्स लेकर आइए। All the best all of you for your exam. Bye, take care.